हेलो जी, नमस्ते जी, कैसे हैं सब? आसा करती हूं, सब अच्छे होंगे, अपने घर में खुष होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्थ होंगे और आज मैं कर रहे हूं उपर के कमरे की सफाई अब मैं अपनी exercise वगरा करके नादो के पूझा करके सिद्धा उपर ये आगे हूं चाय वगरा भी नहीं पी अभी क्योंकि मैं सोचा पहले सफाई कर देती हूं रेनु के आने से पहले उपर क्योंकि वो ही करती है और ज्यादा आप समझ सकते हैं और मैं क्या कहूं तो ऐसा ही है कि आज मैं सोचा आज मैं चलती हूं पर क्योंकि ना परसों में उपर आई थी अ हटा के जाडवाड के देखूंगी कुछ काट तो नहीं रखा और देखो यह यहां पर पीछे परदे के पास एक टीशू का वो रखा था पायल काम करते तो उसको टीशू को जरत पड़ती है वो चुया ने काट रखा था तो फिर मैंने यह सारी टेबल हटा के जाड़ के दु उसमें क्या है कि हम यह अगर समान अपारगे एक बार हटार सफाई कर देंगे तो उससे क्या होगा यह वी पता लग जाएगा कि चूरेने कई कट आए और फिर दूसरा यह पता लग जाता आर्ब साथ के मुस्रें कहीं सीर्लन और तो नहीं आरी तो इसा होता कि सिलन में इस बहुद गिल्ले थे मैंने बाद में ध्यान दिया मेरा सूट भी सारा बालों से गिल्ला हो गया पीछे से इगनॉर करना आप इस चीज तो यहां पर इस रूम में तयार हुए थे उपर बड़ा सीसा तो है नहीं तो मैंनों नों छोटा दे दिया था ये इसे भी मैं आज वापस रखूंगे उस दिन से मैं उपर मतलब आती तो हूँ पोदो की केर करने तो आती हूँ लेकिन ऐसा ने रूम कम खोलती हूँ क्योंकि अब भी नहीं है और हम दोनों ही है तो हम नीचे ही रह लेते हैं अब उपर करना इतना जादे गं साफ करके अच्छे से डस्टिंग वगरा करके और अपने सामने अच्छे से पोच्चा वगरा लगवाँगी यहां पर लेकिन डस्टिंग तो मैं खुदी कर रही हूं अच्छी सी ताकि मुझे सब चीज के लिए रो जाएं कि कहां क्या है और इस सोफे के पीछे भी मैंने ह देखो यह इसके पीछे चुवे ने गंदा भी कर रखा है कुड़ा आप देख सकते हैं वैसे तो चीजों के पिछे थोड़ा बहुत हो भी जाता है ऐसी बात नहीं है लेकिन फिर भी है कि वही चार-पांस दिन में एक बार अगर सोफा खिसका के अच्छे से जाडू लग अच्छे से इसको दुबार से सेट कर दिया और यह गंदे नहीं है क्योंकि उपर कम ही आता है तो इसलिए गंदे तो कम ही हुए है और अपने घर का काम सही बताओं तो खुद करने में जो आनंद है ना किसी और से करवाने में है नहीं लेकिन कहीं बारा से होता है कि कि जम के सफाई कर दिया बिल्कुल अच्छे से और मैं नाने के बाद इस काम में लगी और फिर ऐसी हो गई दुबार से पसीने पसीने नाई बेनाई सब बराबर लेकिन कोई नहीं घर का अपना काम करना है तो भी यह तो थोड़ा बोत तो होई जाता है और अभी मैं पहले नहीं से निकाल के दे दिया था है कि आप इसमें देखके थोड़ा सा एड़स्ट कर लेना क्योंकि बड़ा सीसा नीचे लगा हुआ है तो अभी मुझे याद आ गया तो मैं नहीं यहीं रख दिया इसके भी हैं सोफे के कवर में जाड के अच्छे से दुबार से बिचा दि कि कितना नुकसान मेरा हुआ है बारिस से और अब यह देखो इधर से भी कितना कुड़ा निकल गया है और अभी में यह जो टेबल के निचे यह रग पड़ा है इसको भी अच्छे से बुरुस से साफ करूंगी इसमें से भी बहुत सारा डस्ट निकलेगा तो कि मुझे उस सही में इसको साफ करूंगी अभी मैं आपको दिखा देखो इस बुरुस से मैंने रग साफ किया अच्छे से एक्ट्रा रुआ है कूड़ा है या बाल वगरा जो भी इस पर होते हैं देखो आप देख सकते हैं कितनी गंद की निकली है क्लीन होने के बाद एक लगी वह आ ज पूच्चा लगाया था बाकी सारा मैंने किया अब इसको टेबल को भी मैं सेट कर दूंगी अब केवल टेबल रह गिया है इस पर को दिन लगाना है मेरे को और मैं से अके लेख इसकाई फिरती रहती हूं इनको फरनीचर को सारे में यह रूम सेट हो गया बिल्कु बस टेबल पर मैं को दिन लगा दूंगी थोड़ा सा यह इस इसा भी बिल्कु साफ हो जाएगा यह बिल्कु बड़ा तो साफ ही रहता है लेकिन फिर भी है सफाई तो सफाई है कही बार कोई आ जाए या चानक तो इसलिए सब सेट करके ही पड़ता है सारा गर बढ़िया से और आप बताइए आप किया बारिस कैसी हो रही है राज बस ओर जाद है वैसी तो कुछ मतब डिस वगेरा तो कुछ बनाई नहीं थी वही घर का नॉर्मल खाना पीना था तो आज मैं यह काम कर रही थी मह चलो इसके बाहन नहीं आप सब स पर रख दी है पाया लगी क्योंकि चुह यहां कभी आ जाये फिर किताब वगरों को काट दे देखो कमरा एकदम सेट है और आप में थोड़ी सी दस्टिंग इन पर दरवाज्य वगरा पर भी कपड़ा लगा दूंगी सुखा ही गिल्ला नहीं लगा रही हूं क्योंकि वैस तो इसलिए जब भी मैं उपर काम करती हूं खुद से उस दिन में यह सब चीजे क्लीन कर देती हूं तो उससे क्या होता है मेरे बर्डन भी नहीं पड़ता काम का और चीजे साब भी रहती है तो ऐसे ही है मतब अच्छे से अब उपर वाली में सीडी की मतदस्ते में कर दू तूल में रखा था अब अब इसे यहीं खिसका दूँगा अभी नीचे पोच्चा नहीं लगाए यहां पर अभी नहीं पोच्चा लगाएगी तब इसके बाद हम इसको यहीं पर खिसका देंगे जो भी रह गया था यह उसको साफ को दूँगी इधर ट्रेड मिल भी मुझे काफी गंदा लग रहा था तो मैं सब्सक्राइब कपड़ा लगाते हैं और यह कपड़े धूले रखे थे जब मैं उपर आई थी तब ही लेकर आई थी फलाए नहीं थे और इन भी मैं ब्रैलिं हो जाएगी बाद में डेक्ट प्रैस तो करते नहीं है मसीन में सुखाने के बाद क्योंकि फिर बिजली भी जादा फुकती है और इसमेल सी भी आती है कपड़ों में तो इसलिए थोड़ा सा हवा तो निकलनी चाहिए तो थोड़ी देर गेट खोल के और यहीं पर सुखा द बाद आलंड बेगती हैं कम से कम किंते दीन होगे तब ही मसीन लगी है जब है और कर summation लगाने की जोरती नहीं पढ़ती क्योंकिbol जादा होने पर यह अपको दिखा रही हूं एग सींड रस करे मतल रख लगा थição को पर लगांते को दोट जादे क्ब्ड़ा फूंते परु इतने भी लगाईते सब चल गए अच्छे से एक यह पोदा है तुलसी महीया है उपर वाली बालकनी में भी है और नीचे भी है दो पोदे और यहां भी और मेरे हर गमले में तुलसी महीया उगी हुई है और देखो यह है इस नेक प्लांट की छोटी वाली वराइटी और यह स चोटी कटिंग लगाई थी इसके साइड से कटिंग और निकली आई है देखो यह चल गिया बढ़िया से कटिंग इस मोसम में बहुत अच्छी चलती है यह एक पोदा है ऐली फेंटा है क्या बोलते है इसको और देखो करी लीव कितना अच्छा हो रखा है करी पत्ता जो हो निकल लेती हूं में फोदो के नीचे से बड़ी-बड़ी सी यह जो जाते हैं उन्हें काड देती हूं देखो यह मैने पत्ती गाड़र ठखिया इसी पतिसे निकले हैं यह वाला पोदा को इससे इस साइड में हैं कलीम है और यह यह проблем मैने इससमे तीन-पत्तिया लगा थी तो तीन पत्यों से तीन पोदे बन गए हैं और वो पत्या तो इनने जनम देके फिर खतम हो जाती है लेकिन अच्छे से चलती रहते हैं यह पोदे बहुत अच्छे ग्रो हो जाते हैं पत्यों से ही और यह देखो यह नीचे हिल रही है ना पत्य ऐसी पत्या आप निकालो और मट्टी में दबा दो तो यह बहुत अच्छे से ग्रो हो जाते हैं यह मैंने एक पोधा लिया था एक सब मिरे पास कहीं सारे और रखे हैं और जो नुक्सान हुआ है नहीं यहां पे एक पोधा रखा था इस स्नेक प्लांट का बड़े वाले स्नेक प्लांट का और वो नीचे गिर गया यहां से और उसने कितना नुक्सान किया अभी मैं नीचे जाके आपको दिखाऊंगी एक गमला ही रखा है और यह अपराजिता की बेल है यह उपर तक गई हुए है देखो फूल देखो किता सुंदर खिला है इस पराजिता पर बड़े सुंदर फूल लगते हैं फूट तो है लेकिन यह टूटा क्यों नहीं मैं आपको बताती हूँ यह मेरा पोधाय क्रिस्मिस्ट्री यह बहुत उच्चा हो रखा था यह इसके उपर गिरा इसने यह पोधा तोड़ दिया इसकी जो लेंथ थी वो तोड़ दी है और दो पत्तियां यह चारो तरब जो वीडियो बना के आप लोगों को दिखाती इसकी भी एक पत्ती टूटी है बहुत बड़ी एक गंबला यहां पर रखा था चंपा का जैसा यह वाला है ना आपने देखा भी होगा पहली वीडियो में बिल्कु सेम इसमें दो लेयर है वो सिंगल था लेकिन उसमें तीन और एक इसकी यह टूट गी है गंबला भी टूट गया गंबला तो मैंने चेंज कर दिया यह यह देखो अभी मत्ती भी सूकी है मैंने दूसरी मत्ती में लगाया इसको क्योंकि खराब हो जाता वर्ना पोदा अब तूटा हुआ तो होई जाएगा चलो जैसे भी आर जो जाएगी और जो उसकी पत्ती टूटी है क्रिस्मिस ट्री की दोनों पत्ती मैंने इसमें लगा दिया है देखते हैं इनकी जड़ में मतलब जड़ निकलती है नहीं अगर चलेंगी तो चल जाएगी यह भी मैंने इस कमले में गाड़ दिया है चोटे में और मुझे बड़ा हो रहा है बारिश जितना जितना सुक दे रही है मुझे तो उतना ही दुख भी दे दिया है आप इसवार यह स्नेक प्लांट की पत्ती टूटी थी यह मैंने इसमें गाड़ दिया इसमें से तो लीव निक मतलब निकल आएगा दूसरा पर वो जो मेरा बड़ा था ना क्रिस वहां तो सबकुछी तबाह हो जाता है लोगों का यह तो मैंने पोदे जो टूटे थे दूबारे लगा दिया है ग्रोह होएंगे नहीं होएंगे तो किस्मत की बात है पर जिनका सबकुछ चला जाता है वो भी जीते हैं तो आज की वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर दें चैनल को सस्क्राइब कर दें बाई बाई